आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? मैं तो ठीक हूँ और आशा करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे, बहुत अच्छे होंगे और मस्त होंगे। आज आप देख ही पा रहे होंगे कि मेरी स्क्रीन पर ढेर सारी आपको बची हुई ऊल दिख रही होगी, तो आप समझ गए होंगे क्योंकि आज का जो डिज़ाइन है ये मैं मल्टी कलर बनाने वाली हूँ, यानी इन सभी कलर यूज, इस ऊल को हम यूज करने वाले हैं अपने डिज़ाइन में। सारी ऊल नहीं यूज करूँगी मैं, इसमें से कुछ ही कलर यूज करूँगी। आप चाहे तो इस तरह से ढेर सारे कलर भी यूज कर सकते हैं। मैं इसमें से 2 या 3 ही कलर यूज करने वाली हूँ। चलो चलते हैं अपने डिज़ाइन की तरफ। ये देखिएगा, इस तरीके से मैंने ये 4 कलर अपने चूज़ किए हैं, जिसमें से मेरा वाइट मेन रहेगा। उसके बाद मैं वाइट के बाद जो भी मुझे ये कलर अच्छे लगेंगे उसमें मैं यूज करती जाऊँगी और आपको ये डिज़ाइन मैं बताने वाली हूँ। चलिए चलते हैं डिज़ाइन की तरफ। ये देखिएगा, मैंने वाइट कलर से अपना बॉर्डर बना लिया है और बॉर्डर के बाद मैंने इसमें एक उल्टी और एक सीधी 2 सिलाई निकाल चुकी हूँ। डिज़ाइन जो है मेरा ये दो दो फंदों के मल्टीपल चलेगा और आप इसमें 2 ही फंदे अपने एक्स्ट्रा भी रख सकते हैं। डिज़ाइन को बनाने के लिए एक उल्टी और एक सीधी 2 रो निकाल चुकी हूँ। तीसरी सीधी रो निकाल रही हूँ, यानी थर्ड रो में सीधी ही निकाल रही हूँ और फोर्थ रो भी मैं उल्टी निकालूंगी। दोनों रो निकाल लेती हूँ, उसके बाद फिर आपको मैं डिज़ाइन बनाना बताती हूँ किस तरह से बनेगा। इसी तरह से आपको भी करना है। बॉर्डर के बाद अपनी 4 रो निकालनी है, 2 उल्टी और 2 सीधी। ठीक है, चलो बना लेते हैं इनको इस तरीके से। ये देखिएगा, 4 रो के बाद इसमें मैंने अपना सेकंड कलर लगा लिया है जो मेरा इस तरह से करते हुए पूरी रो हमारी कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिएगा, एक बार और बता देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। ये एक साइड से लिया, एक बार धागा लपेटा और 2 फंदों का एक बनाएंगे इस तरीके से। लास्ट फंदा है, इसको भी सीधा ही बना लेंगे। ठीक है, अब इसकी उल्टी रो है और ये डिजाइन के हमारे 6th रो है। 4 हमने सीधी बनाई, 5th वाली में हमने सेकंड कलर लगाया और ये 6th है। पहले वाला फंदा है, इसको मैं उल्टा बना लूँगी। ये सीधी, ये देखिएगा सीधा बना लिया, धागा इधर ही है। जो ये पहले वाला फंदा है इसका, ये वाला, ये देखिएगा, इसको हम इधर लेके आएंगे और यहाँ बीच में से, इसके बीच में से धागा अपनी साइड लाएंगे और 2 फंदों का एक बनाएंगे।
उल्टा, ठीक है। ये देखिएगा ऐसे दो फंदे हो गए हमारे। फिर से ये देखिएगा, फिर से हम धागा आगे की तरफ लेके गए, जो ये वाला फंदा है हमारा बीच वाला इन दोनों के, इसको यहाँ पे उतारेंगे, ठीक है। और इसमें से हम धागा अपनी तरफ लेके आएंगे और इन दोनों फंदों का एक करेंगे। सिर्फ ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। एक बार और बताती हूँ, ये देखिएगा जो बीच वाला फंदा है धागा आगे की तरफ लेके जाएंगे, ये आगे की तरफ, और जो ये बीच वाला फंदा है इसको हम उतारेंगे, ये ऐसे, इसके बीच में से धागा अपनी साइड लाएंगे और दो फंदों का एक बना देंगे उल्टा, ठीक है। ये देखिएगा धागा आगे किया, बीच वाले फंदे को निकाला, इसके बीच में से इधर लेके आएंगे धागा और दो फंदों का एक कर देंगे। इसी तरह से पूरी रो को रिपीट करेंगे। धागा आगे करा, बीच वाला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ किया और दो का एक किया। चलेगा, कर लेते हैं। <clears throat> अब ये देखिएगा, ये 6 रो बन चुकी हैं, 4 ये और 2 ये। अब इसमें हम 4 रो अपनी वाइट बनाएंगे और वाइट 4 रो निकालने के बाद फिर से हम इसमें कलर चेंज करेंगे। तो ये वाइट रो में निकाल लेती हूँ 4 उल्टी और सीधी, 2 उल्टी और 2 सीधी, इस तरीके से, ठीक है। ये इस तरीके से सीधी साइड से सीधी, उल्टी साइड से उल्टी, 4 रो बना के कंप्लीट करती हूँ वाइट कलर की। फिर आपको मैं दूसरा कलर लगा के दिखाती हूँ, ठीक है। चलो करते हैं इसको। अब यहाँ से देखिएगा, ये 4 रो मैंने वाइट बना ली है। उसके बाद मैंने अपना ये थर्ड वाला कलर लगा दिया है। थर्ड कलर से भी हम सेम ये 2 रो रिपीट करेंगे अपने। ये देखिएगा, पहले वाला एक फंदा सीधा बनाया, ये जो थर्ड वाला फंदा है हमारा यहाँ इसकी साइड से निकालेंगे ऐसे, क्योंकि डिजाइन जो है हमारा दो दो फंदों के मल्टीपल चलेगा। एक बार ऊपर से लपेटेंगे और 2 में से एक कर देंगे। फंदा हम बढ़ने नहीं देंगे, साथ के साथ अपना कम करेंगे, ठीक है। इसमें अभी एक फंदा बढ़ा तो हम उल्टे वाली रो में इसको भी कम कर देंगे। ये देखिएगा यहाँ पे एक बार ऐसे निकाला, 2 फंदे बीच में से ऊपर से लपेटेंगे और 2 का एक बनाएंगे। अब यहाँ पे 3 फंदे बना रहे हैं, लेकिन इसको भी हम कम कर देंगे उल्टी वाली रो में ऐसे, ठीक है। ये देखिएगा इस तरीके से <clears throat> बहुत सिंपल सा डिजाइन है, लेकिन बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। आप चाहे तो इसे 2 कलर में भी बनाना, लेकिन multicolor में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है इस तरीके से, ठीक है। चलिएगा पूरी रो को इसी तरह से करते हैं।
ये ऐसे बना लेते हैं पूरी रो। ये देखिएगा इस तरीके से। अब इसकी उल्टी साइड है, उल्टी साइड भी हम सेम रिपीट करेंगे जैसे हमने पहले बताया था, फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। पहले वाला फंदा है, उल्टा बना लेंगे इसको यहाँ से, और ये ऐसे, और धागा देखिएगा दूसरी साइड है हमारा, जो ये बीच वाला फंदा है ये वाला हम इसको यहाँ ऊपर से लेंगे और धागा इसके बीच में से लेके आएंगे अपनी साइड, और दो फंदों का एक करेंगे। तो यहाँ पे ये हमारे दो ही फंदे रहेंगे, ठीक है। ये देखिएगा धागा दूसरी साइड करेंगे, जो बीच वाला फंदा है हमारा इसको हम इधर लेके आएंगे सिलाई पे, और बीच में से धागा अपनी साइड लाएंगे और दो फंदों का एक करेंगे इस तरीके से। अब मुझे लगता है कि आपको अच्छे से मैंने समझा दिया होगा। अगर बाई चांस फिर भी आपको कोई कुछ लगे तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आपको दोबारा से बता दूंगी, ठीक है। ये इस तरीके से, ये देखिएगा धागा दूसरी साइड लेके गई हूँ, एक बार और बता रही हूँ। जो बीच वाला फंदा है ये इधर एक है और ये बीच वाला है जो हमने लपेटा था वो वाले को, ये देखिएगा ऐसे धागे के बीच में से लेके आई हूँ। ये देखो ये है यहाँ पे ऐसे, इसके बीच में से ऐसे इधर अपनी साइड लेके आई हूँ और दो फंदों का एक कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा डीप बताऊंगी तो मेरी वीडियो लंबी होगी, ठीक है। अब आप पूरी रो को ऐसे ही हम रिपीट कर देंगे, ठीक है। चलिएगा करते हैं पूरी रो को। ये देखिएगा इस तरीके से। अब इसमें हम 4 रो फिर से वाइट निकाल लेंगे, उसके बाद दूसरा कलर चेंज करेंगे। इसी तरह से जब हम ये कलर चेंज करेंगे तो इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह का, ये देखिएगा इसका फाइनल लुक इस तरह का आता है। अगर आपको ये मेरा डिजाइन पसंद आया हो या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए thank you. अगर कोई गलती हुई तो उसके लिए सॉरी। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। बाय।